चालीस वर्ष पुराने धनबाद स्टेशन इस्थित बस टैंड का अस्तित्व होगा खत्म चालीस वर्ष पुराने धनबाद स्टेशन इस्थित बस टैंड का अस्तित्व 3 सितंबर से खत्म हो जाएगा जिला प्रसासन के निरने के आलोक में धनबाद स्टेशन इस्थित बस टैंड को बल्टाण बस टैंड स्थनांतरन कर दिया गया है तेकि बस बंद होने से हम लोग को फरक पड़ेगा, हम लोग का रोजी रोटी चलता है, बहुत अइसा दुपान है, परोना कास के साथ हम लोग अथिव इते जिने हैं, पर अधे पर्थासनी सब गर रहा है, बहुत तरह का मतलब दिक्कत होगा, यातरी लोग को भी दिक्कत हो सहर को जाम से मुक्त कराने की दिसा में प्रशासन द्वारा तै रूट के बाद बसे, अब स्टेशन रोड में प्रवेश नहीं करेंगी, लिहाजा जिला प्रशासन द्वारा उठाए गए इस कदम के बाद, सहर कितना जाम से मुक्त हो पाएगा, या देखने वाली बात इन्होंने बताया एक तरफ कोरोना की मार पहले से ही रोजी रोटी पर आफ़त है, अब प्रशासन के नए फर्मान से इनकी चिंता बढ़ गई है ईसको एक बिकल्पी या कुछी परशासन ने बताया की बिकल्प आफ लोग के लिए हुश हमको तो कुछ बिकल्प नहीं दिये है हम भी से आते हूं इसे आएंगे, इसे ठिकट कारते हैं, इसे आते हैंगे परशानी बढ़ गे घर की आर्थी किस्तिती पर लिप परूपर रहा है कि आप लोग जो जो सब भूखे रही है जो चल रही थी उजी तरह से कम से कम हम लोग अगर लगता है यहां से दिवस्था बिगड़ रहा है तो हम तो मिडने करा स्टोपेज देने से वन्बे उजाए अगर आपको जद्स धीकर लगता है तो हमलोग यहां डो मिल्ट टरह दिते हैं ५५िर बस धिन निकालना हुदार से है अगर आपको बैंक मॉन में लगता है कि जाम है तो स्टेसन दोड तो अगर विधी विवस्ता बनाया रखना है यहां से पैसिंजर जो है पास डिपू तक नहीं जा पाए अभी तो दीन में चला जाए किसी तरब विवस्ता कर लेगा तो इस प्रोब्लम हो और उस प्रोब्लम करने के लिए यह दो मेट कर स्टोपेश दी है दिन में और यहां भी जो भी पैसिंजर उठाएगा अपना फिर जो की बैकल रूट आप जेंगे वहां के बाद हमनों उसी झाल झाल झाल